हेलो दोस्तों, तो आज आप वीडियो के थमनेल को देखके एंटर तो जरूर किये होंगे और अगर आपको उस इमेज के बारे में जानना है तो वीडियो को एंट तक जरूर देखते रहिए और साथी साथ उस image के बारे में जानने के साथी साथ हम कुछ और amazing facts सुनेंगे जिसके बाद आप जरूर है रहान रहेंगे तो आपने thumbnail में यही skeleton वाली image देखिये होगी जिसके बारे में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि यह आखिर है क्या यह कोई normal इंसान का है या abnormal या किसी और प्राहनी का या फिर animal का था तो अगर आपको इसके बार में जानना है तो वीडियो को end तत देखना और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो हमारा fact number 10 हाँ इस cute animals से related है आप देखे सकते है क्यूट अनिमल को इसको ग्योना पिग्स भी कहा जाता है और हमारा fact number 10 कुछ ऐसा है कि शुजर लैंड के law के अनुसार social animals जैसे की ग्योना पिग्स को मतलब अकेला खरीदा नहीं जा सकता उनके साथ एक और बड़ी यानि की एक और ग्योना पिग को खरीदना पड़ेगा जिसके कारण उनको एक बड़ी मेंट मिल जाएगा और फिर उनके साथ रहने के लिए कि आपको पता है स्नेल्स तीन साल सक सो सकते हैं क्योंकि अगर स्नेल्स को उनके लायक एप्रोप्रेट मॉइस्चर सरवाइव होने के लिए नहीं मिला या फिर जो बाहर का वैदर है वो कोप्रेटिंग नहीं हुआ तो फिर वो एक्चुएली में अब बिलीव नहीं कर सकते तीन साल तक सो सकते हैं तो अगर बाहर का वैदर बहुत ड्राय हुआ तो फिर वो खुट के बॉड़ी के साइड में म्यूकस भी सिक्रेट करते हैं जो उन्हें इस ड्राय वैदर से बचा कर रखते हैं तो हम चलते हैं अपने अगले फैक्ट की और अगला फैक्ट नाम की चॉकलेट थी वो वर्ल्ड वॉर्ड टू के सोलजर्स के रेशन में एड की थी क्योंकि उनसे उनकी डूरेबलिटी अच्छी रहती थी हर वेदर कंडिशन में तो अगर आपको यह फैक्ट सुनकर बहुत ही अजीब लगा या फिर आप सप्राइज रह गया हो तो व जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सारे जायन पंडाज चाइना ओन करती है और पूरे दे वर्ल्ड में उन्हें रेंट देती है वन मिलियन पर यह अगर आपको यह बहुत ही अमेजिंग फैक्ट लगा और विश्वास नहीं हो रहा तो आप चाहिए तो नेट पर भी जा कुछ इस तरह दिखते थे यानि कि आप इस पैंजिया वाली इमेज को तो देखी सकते हैं यह इक सुपर कॉंटिनेंट कैला तो उसके बाद ट्रैसिक पिरेट फिर जुरासिक पिरेट उसके बाद क्रिटैसियस पिरेट और अभी के प्रेजेंट यानि कि जिसमें हमारे सार कॉंटिनेंट से जैसे कि नौर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, एफरिका, एशिया, यूरोप, एंटार्टिक और आर्टिक आपको तो पता होगा तो फिर हमारा अगला इसी से रिलेटेड है तो आप इन सब के बीच में जो चेंजिस है जो कॉंटिनेंटल ड्रिफ्ट के क तो इसी से रिलेटेड हमारा फैक नंबर 6 है तो कि आपको पता है कि यह कॉंटिनेंटलब ट्रिफ्ट इतना फास्ट है जितना फास्ट हमारे इंज ग्रोज इन ये सची है तो हाँ ये सच बात है आप चाहे तो चेक कर सकते है इंटरनेट पर तो हम चलते हैं अपने अगले fact की ओर Fact number 5 तो यह fact कुछ इस तरह है कि अपने एक giant elephant को तो देखाई होगा और साथी साथ एक body building आदमी को भी देखाई होगा कि कितने muscles होते हैं इन दोनों के पास तो क्या आपको पता है कि elephant के trunk में 4000 muscles होते जबकि एक body builder की पूरी body में 750 muscles से भी कम होते आप देखी सकते हैं कितना अजीब और खतानाथ fact है तो इसके बारे में ज़्यादा मत सुचे यही सच्चा ही है तो हम चलते हैं अगले fact की ओर Fact number 3 तो अगर मैं पूछू कि एक bird हवा में कितनी देर fly कर सकती है तो आप में से बहुत लोग बुलेंगे थोड़ी देर fly करके वो नीचे आ जाती है एक दो दिन तो आपको मैं बता दू कि यह frigate bird नाम की एक bird है जो months तक हवा में ही रहती है और ground को touch तक नहीं करती है उतरती भी नहीं यह बहुत ही amazing fact है और आप में से बहुत लोग को यह शायद पता भी होगा तो जिनको नहीं पता था उनको आज जरूर पता चल गया होगा तो हम चलते हैं अपने अगले fact की ओर fact number two fact number two crocodiles से related है और साथी साथ alligator से भी तो मैं आप को यह बताना चाहता हूँ कि crocodiles और alligators दोनों के दोनो trees climb कर सकते हैं हाँ आप में से बहुत लोग का इस पर विश्वास नहीं हो रहा है पर यही सच चाहिए कि यह दोनो trees climb कर सकते हैं इसलिए अगर आप crocodiles से बचने के लिए बेड़ पर चड़ रहे हैं तो सावधान रहे हैं तो हम अपने टॉप फैक्ट पर चाहते हैं यहीं कि फैक्ट नंबर वन पर तो आप में से कई लोग ने यह थमनल पर इमेज तो देखी होगी कि यह है क्या तो मैं आपको यह इसका खुलासा करना चाहता हूँ कि यह एक बेबी का स्कल है हां मतलब उसके बेबी टीथ लूज होने से पहले कि यह स्कल की इमेज है आप देख सकते हैं यह उपर के जो है वो पर्मनेंट टीथ है जो बेबी टीथ के तूतने के बाद नीचे आ जाते और पर्मनेंट टीथ की तरह सेटल हो जाते आप में से अभी बहुत लोग इसे पहचान चुके होंगे और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूं और आपको इन फैक्ट्स के जरीए नौलेज देता रहता हूं तो तब तक के लिए बाई बाई टाटा मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अमेजिंग फैक्ट्स और मिस्टरीज के साथ